नमस्कार दोस्तों मैं उमिश्यर्मा चार्ट अनेलिसिस चैनल पर आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ आज की वीडियो में बात करेंगे हम स्विंग ट्रेडिंग की बात करेंगे निफ्टी की और बताएंगे की ये जो गिराबट आज के दिन आपको देखने को बिली है क्या ये आगे भी बरकरा रहीगी यहाँ फिर आपको फिर से स्विंग देखने को मिलेगा कि hanging man pattern बना था अगर आप यह देख रहे हैं दोस्तों तो यहां पे देखेगा hanging man pattern बना था और हमने पहले ही predict कर दिया था कि hanging man के बाद गिरावट देखने को मिलती है और आज nifty ने जो लो बनाया वो बना दिया 18,048 के आसपा spot market में और 18,450 से हम कह रहे हैं कि भी यह nifty को sell करक तो आशा करूँगा कि आपने nifty में trade करके पैसा बनाया होगा काफी सारे screenshot मेरे पास आए हैं जिसमें लोगों ने हमारे users ने trade करके पैसा बनाया हैं तो आशा करूँगा कि आपने भी trade करके nifty में अच्छा कासा पैसा बनाया होगा अब बात करेंगे कि यहां से आपको क्या यहां से फिलाल कोई ऐसे गिरावट बड़ी देखने को नहीं मिल रही है क्योंकि अभी कोई भी पैटर्न नहीं मना है क्योंकि जो पैटर्न मना था उसके accordingly टार्गेट आ गया है तो निफ्टी का अगर हम चार्ट देखें तो निफ्टी में एक ट्रेंड लाइन मैं यहां पे उसके support पे touch करके फिर से इसने उचाल इसमें देखने को मिला है तो मुझे यह ऐसा लग रहा है मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि आगे निफ्टी में एक बड़ा उचाल देखने को मिल सकता है अगर वहीं पे दोस्तों मैं एक फोर अवरली चार्ट पर यहां पर हैंगिंग पैसा बनाना है तो पैसा बनाने के लिए क्या करियेगा वो मैं आपको आज की वीडियो में बताना चाहता हूं वह अब यह करिएगा कि निफ्टी का जो हाई है 18,223 रुपे का यहां पे 18,223 जो हाई है वो अगल कर दिन ब्रेक होता है तो वहां से आप क्या कर सकते हैं हमारा जो चैनल है वो एक एजूकेशनल चैनल है अगर आप हमारे बताए कि किसी स्टॉप में कोई ट्रेड बनाएंगे तो रिस्क आपका अपना है तो ट्रेड लेने से पहले अपने फैनेशल अडवाइजर से उसकी सलाज जरूर ले लिजेगा अब यहां पर कहना चाहेंग है वो काफी नीचे है तो कहना चाहूंगा वो इसलिए उसका सबसे बड़ा कारणी है क्योंकि इस केंडल का लो है 18,050 का तो वहां से आपका जो स्टॉप लोस है वो आल्मोस्ट यहां पर कहना चाहूंगा 175 पॉइंट्स का बनता है या फिर आप कह सकते 175 पॉइंट से 200 हाई था और अगर हम निफ्टी के बात करें तो निफ्टी का जो हाई बनाता वो बनाता 18,600 के आसपास का तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप 18,230 के ओपर अगर बाय करते हैं बनाते हैं तो आपका टार्गेट रहेगा दोस्तों 18,600 के आसपास का और स्टॉप लोस डॉप दोस्तों वो लगा सकते हैं 18,050 के आसपास का तो आपके लिए मैंने दोस्तों यहाँ पर एक टार्गेट दे दिया है आपके लिए एक लेवल मैंने आपको बता दिया है कि किस लेवल के उपर आप ट्रेड करके पैसा बना सकते हैं तो जिस तरीके से आपने सेल करके पैसा ऑसी तरीके से और करके भी निफ्टी में ट्यड कर सकते हैं तो आज भी दोस्तों हमारा जो प्रॉफिरो में बता था मैं पुटे निफ्टी में पूर्फित बुक कर लिया है जो इए फिस डी difference लोगों की के स्क्रीशोट बेंग एसा पैसा भाद्यों दोस्तों वो मैंने आपको बता दिया है पट एक जो स्टॉक माफ़ किजेंका इंडेक्स की बात करूँ को है यहां पर बैंक निफ्टी ने थोड़ा सा चक्मा दिया है आज क्योंकि देखें हैंगिंग में हमें निफ्टी में देखने को मिलाता हूँ और इसके साथ से दोस्त चाइए या फिर हमें sell करना चाहें किस तरीखे से करने चाहतें स्टाइटिजी में किस तरीक catch है तो पोदोस्तों हदना क्या करना है अब को चार्ट मिलता है तो आप यका एक प्टरण मिलता है तो ही sell करिएगा और अगर कोई भी pattern आपको दिखाई नहीं देते तो पूरी तरीके से उसको avoid कर दीजेगा अगर मैं यहाँ पर कहना चाहूं कि अगर आपको इसी तरीके से अगर आपको हमारी news चाहिए यानि कि हम जो pattern जो यानि कि जो भी चाहिए पैटर मंतर की फोटो क्लिकर के बेजते हैं तो आपके करिएगा टेलिग्राम बे जाहिए वहाँ पे लिखे चार्ट अनैलिसिस और चार्ट अनैलिसिस को जाके जल्दी से आप जॉइन कर लिजे फिलाल मैं कहना चाहूँगा यहां पर अपना private telegram channel आपको दिखाना चाहूँगा तो private telegram channel में आपको दिखाना चाहता हूँ कि कौन से कौन से stock हमने recommend करे थे तो यहां पर दोस्तों देखिएगा कि हमने private telegram channel पर काफी सारे messages करे थे जैसे के आप देख रहे हैं यह एक SBA में पैटन मना है जिसको बूलते हैं बेरी शेरायमी पैटन तो SBA का चार्ट में आपको दिखाल देता हूँ जिसके इसाब सब कल के दिन में ट्रेड करके पैसा बना सकते हैं यहाँ पे देखेगा SBA में इस जगा पे पैटन मना है जिसको बूलते हैं बेरी शेरायमी तो अच्छा पैटन है इसके इस लेवल पर आप शौर्ट पोजिशन मना सकते हैं अब इसकी क्लोजिंग होई है पांसो तीन के आसपास और इसका जो SL बनता है दोस्तों वो बनता है 507 के आसपास का तो SBA को दोस्तों अपने डार में जरूर रखिएगा दूसरा स्टॉक जो दोस्तों मैं आपको बताना चाहंगा वो है आईशर मोटर आईशर मोटर का अगर आप चार्ट देखेंगे तो आईशर मोटर यहाँ पे देखिएगा दोस्तों इस जगा पे मैं क्या करता हूँ H1 का चार्ट आपके समने उपन कर देता हूँ तो H1 के चार्ट पे आईशर मोटर में एक पैटर मना है जिसको बोलते हम बुलिश एंगल फिंग हाला कि पहले ही बुलिश एंगल फिंग बना था अगर मैं बात करूँ तो निफ्टी ही हमें अचा लग रहा है कि 1823 के उपर पोडिशन माय में मना सकते हैं इसके इलावा और कोई ऐसे बहुत ज़्यादा स्टॉक्स नहीं है जिसमें कोई अच्छी कहना चाओंगा कि कोई कोई प्रॉफिटेबल या फिर कोई अच्छा पैटन देखने को मिल रहा है तो कहना चाओंगा अगर आपको इसी तरीके का टेक्निकल अनालिस सीखना है तो आप जाहिए हमारी वेबसाइट पे लेबसाइट है www.chartanalysis.co.in वहाँ पे जाके आप यूजर इडी कर सकते हैं ओटी भी पास्टवर आएगा वहाँ से आप हमारा टेकनिकल का कोर्स पर्चेस कर सकते हैं साथ-साथ हमारा ऑप्शन का कोर्स है और दोनों का कॉंबो भी आप पर्चेस कर सकते हैं यह सारी वीड जो कि हमारा private telegram channel है Sunday को हम webinars करते हैं कोई doubt है कोई query तो आप मुझे call कर सकते हैं राव कर सकते हैं ,कि किमेट Pay periodац ad is open कराएंगे , yah Got a email Loganda ! आज के लिफा है बाप्शन करते हैं वीडियो भी क्राइब दीस करूउम करें दोraट बाने साथ-साथ करते हैं आज के लिए बस इतने दोस्तों धन्यवाद